Guys welcome to Alpha Institute. Guys board exam में कॉपी कैसे लिखें, कॉपी को लिखते समय किन बातों को ध्यान में रखकर कॉपी लिखना चाहिए और कॉपी को kis pen se likhna chahiye ताकि एग्जामिनर आपको अच्छा नंबर दे। गाइस telegram पर काफ़ी स्टूडेंट हमें कॉल करके, कुछ लोग मैसेज करके बार बार पूछ रहे थे, सर कॉपी को लिखने के लिए best pen कौन सा है। तो आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि कॉपी को लिखने के लिए, board exam में कॉपी पर लिखने के लिए best pen कौन सा है। गाइस देखिए, board exam में जो कॉपी होता है वही आपके पूरी साल की मेहनत की धन होता है, वही आपके पूरे साल को मेहनत को रिप्रेजेंट करता है। अगर आप कॉपी पर अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट कर लेते हो तो आपको अच्छा नंबर मिलता है। और हम आपको जल्दी बताएंगे कि आपको board exam में कॉपी कैसे लिखना है। बहुत सारे स्टूडेंट board exam में कॉपी कैसे लिखना है बार बार telegram पर पूछ रहे थे। अगर आप लोग कमेंट करोगे तो जल्द से जल्द हम वीडियो बनाएंगे कि आपको board exam में कॉपी कैसे लिखना है। आज की इस वीडियो में हम बताएंगे आपको कि आपको board exam में कॉपी लिखते समय किस pen का प्रयोग करना चाहिए ताकि आप उस pen का अभी से मार्केट से लाकर खूब सारा प्रैक्टिस कर लें, ताकि उस pen में कम से कम 50%, कम से कम 4 से 5 pen लेकर आएँ अभी से मार्केट से। आप जितना भी टाइम बचाए उसी pen se likheं ताकि वह pen आपके अंगुलियों के लिए कंफर्टेबल हो जाए, आपके लिए कंफर्टेबल हो जाए, ताकि जिससे आप अच्छे से अच्छे board exam में लिख सकें, जिससे आप कोई भी गलत भी क्वेश्चन लिखे हों फिर भी एग्जामिनर के सामने वह इंप्रेस हो जाए आपके लिखावट पर, आपके प्रेजेंटेशन स्किल पर। आपको अगर board exam में अच्छा नंबर लाना है तो अपने प्रेजेंटेशन स्किल को इंप्रूव करना पड़ेगा। प्रेजेंटेशन स्किल कैसे इंप्रूव होगा, आपको इसके लिए खूब सारा प्रैक्टिस करना पड़ेगा। कैसे प्रैक्टिस करना है आप अगर कमेंट करेंगे तो हम आपको बता देंगे कि कैसे प्रेजेंटेशन स्किल को इंप्रूव करने के लिए कम प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप प्रेजेंटेशन स्किल को इंप्रूव करने के लिए टेस्ट वगैरह भी दे सकते हैं, टेस्ट के जरिए भी आप अपने प्रेजेंटेशन स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं। गाइस बात करते हैं कि board exam में kis pen se likhna chahiye. गाइस देखिए, board exam में लिखते समय केवल आपको दो कलर का पेन यूज करना चाहिए, केवल दो कलर को, उसके अलावा किसी भी कलर का पेन यूज नहीं करना चाहिए। फर्स्ट कलर है ब्लैक और ब्लू, किसी भी pen का यूज कर सकते हो, ब्लैक और ब्लू कलर के किसी भी pen का यूज कर सकते हो जो आपके लिए कंफर्टेबल है। वैसे हम आपको अभी एक pen दिखाएंगे जिससे आप अगर यूज करोगे तो आपके लिए अच्छा होगा, मुझे अच्छा लगता है, हो सकता है आपको भी अच्छा लगे। इसके अलावा अगर आप अन्य कोई pen आपको अच्छा लगता है तो आप लिख उसका यूज कर सकते हो और उस pen का नाम भी कमेंट बॉक्स में लिख देना ताकि कुछ स्टूडेंट और उस pen को ले सकें, वो देख सकें। ठीक है, अभी हम आपको एक pen दिखाएंगे, लेकिन गाइस ब्लैक और ब्लू पेन को छोड़कर किसी भी कलर का पेन यूज नहीं करना चाहिए board exam में लिखते समय। कुछ लोग रेड पेन का यूज करते हैं तो कुछ लोग ग्रीन पेन का यूज करते हैं। मैं आपको बता दूं, अगर आप अगर आप रेड या ग्रीन पेन का यूज करते हो तो आपके लिए गलती है, आपका नंबर कट सकता है। आपको रेड और ग्रीन पेन का यूज नहीं करना चाहिए, केवल दो पेन का यूज करना चाहिए, ब्लू और ब्लैक। कुछ लोग board exam में कहीं गलती हो जाती है तो गलती को मिटाने के लिए व्हाइटनर का प्रयोग करने लगते हैं, जिससे उनका टाइम कंज्यूम होता है। आप व्हाइटनर पेन का भी यूज न करें, अगर गलती हो तो सीधे इस प्रकार से काट दें, आप व्हाइटनर का यूज न करें, उससे आपका टाइम स्पेंड होता है और एग्जामिनर को तो पता ही चल जाता है कि आप व्हाइटनर का यहाँ पर यूज किए हैं, तो व्हाइटनर का क्यों यूज करते हो। गलती होती है, गलती इंसान से होती है, एग्जामिनर को भी मालूम है, एग्जामिनर एक दिन स्टूडेंट रहा होगा, उससे भी गलती हुई होती होगी। लेकिन आप कोई लोग क्या करते हैं, यहाँ पर कुछ गलती हो जाए तो उसको इस प्रकार से रगड़ते हैं, तो आपको इस प्रकार से नहीं रगड़ना चाहिए, आपको सीधे इस प्रकार से काट देना चाहिए। तो एग्जाम में आपको व्हाइटनर नहीं यूज करना है, आपको केवल पेन यूज करना, वो भी ब्लू और ब्लैक। देखिए ब्लू और ब्लैक पेन में आप ब्लू वाला पेन पतला लीजिए, मोटा पेन मत लीजिए। ब्लैक वाला पेन दो प्रकार का लीजिए, एक ब्लैक पेन जो है पतला लीजिए, एक ब्लैक पेन मोटा लीजिए। मोटे ब्लैक पेन में आप इस पेन का यूज कर सकते हैं। यह पेन कौन किस कंपनी का है, रीटो कंपनी का है। हम इस पेन का पिक्चर आपको टेलीग्राम पर, टेलीग्राम चैनल पर और मैं अपने Instagram पर डाल दूंगा, आप लोग नीचे लिंक है जाकर देख लेना वहाँ पे। इस पेन का जो है पिक्चर मैं वहाँ पे डाल दूंगा। यह पेन दस रुपये की मिलती है, मोटी चलती है। इस पेन का यूज हम लोग बबल भरने में करते हैं। जब कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम आप लोग दे, देते होंगे, उस कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो गोला होता है उस गोले को भरने में करते हैं। फाइनली यह पेन अन्य पेन से मोटा चलता है, ठीक है, काली पेन है यह, अन्य पेनों से मोटा चलता है। इस पेन से आप हेडिंग डाल सकते हैं। कुछ लोग हेडिंग डालने के लिए स्केच का यूज करते हैं। स्केच का यूज आपको नहीं करना चाहिए। मुझे लगता है कि स्केच का यूज सही नहीं होता है, क्योंकि स्केच से अगर आप किसी साइड लिखोगे तो वह अगले साइड दिखाई देने लगता है और भद्दा लगने लगती है काफ़ी। आप इस पेन का यूज कर सकते हैं, यह पेन आपके लिए बेस्ट होगा मेरे हिसाब से। इस पेन का कलर काला है लेकिन लाइटिंग है, यह पेन से अगर आप देखोगे तो लाइटिंग होगा। अब आपको क्या करना है, नीला और काला में किस पेन का प्रयोग करना है। बहुत सारी कंपनियां अपना पेन पेन निकालती हैं। आपको क्या करना है, मार्केट में जाना है, आठ दस पेन आपको निकलवाना है। सभी पेन को एक पन्ने पर लिख लिख कर देखना है, जिस पेन से आपको लगे कि आपके लिए कंफर्टेबल है उस पेन को आपको ले लेना, उस पेन का पूरे पैकेट को ले लेना, क्योंकि आपको चार पाँच छः और सात एग्जाम देना है, पाँच छः एग्जाम देना है। हाई स्कूल में होगे तो आपको छः एग्जाम देना होगा, इंटरमीडिएट में होगे तो पाँच एग्जाम देना होगा और आपको खूब सारा लिखना है। तो आपको क्या करना है, उस पेन का एक पैकेट पूरा ले लेना है। एक पैकेट आप ब्लू वाला ले लेना, ब्लैक वाले में दो तीन पेन लोगे तब पर भी चलेगा, लेकिन ब्लू वाले में एक पैकेट पूरा ले लेना। एक पैकेट में पांच पेन आती है तो पांचों को पांचों लेकर अभी आप लेकर चले जाइए। अब से जितना भी आप लिखो केवल उसी पेन से लिखो, ताकि उस पेन के से लिखने का आपको कंफर्टेबल हो जाए, आपके लिए बेनिफिट हो जाए, उस पेन से लिखने का आदत पड़ जाए आपको। जब आप अभी से लिखोगे तो आपके board exam में जब लिखोगे वहां पर तो आप स्पीड आपका इंक्रीजमेंट होगा। आप उस पेन को किसी भी प्रकार का पेन ले सकते हो, बाल पेन भी ले सकते हो, जेल पेन भी ले सकते हो। कुछ लोग जेल पेन से लिखते हैं, लास्ट में क्या करते हैं, कल एग्जाम होगा आज जाकर मार्केट से पेन लेकर आएंगे, तो वे लोग लिख नहीं पाते हैं। अगर आप जेल पेन से लिखना चाहते हो तो जेल पेन से लिखने पर उसमें लाइटिंग कुछ अलग किस्म की होती है, लेकिन जेल, जेल पेन से लिखते समय स्पीड नहीं बन पाता है। आपको अगर स्पीड बनाना है तो अभी से जेल पेन से लिखोगे तो धीरे धीरे एग्जाम आते आते आपका स्पीड बन जाएगा। और जेल पेन से लिखना अच्छा होता है क्योंकि जेल पेन से अगर आप लिखोगे तो राइटिंग बढ़िया बनता है। वैसे बाल पेन से भी लिखना ठीक है, लेकिन अगर आप जेल पेन से लिखते हो तो राइटिंग बढ़िया बनता है, लेकिन जेल पेन से आपका स्पीड स्लो हो जाता है। इसलिए आपको अगर पहले से इस्तेमाल करोगे, पहले से प्रयोग करोगे, डेली यूज करोगे जेल पेन का, तो धीरे धीरे आपका लिखने का आदत बन जाएगी, तो स्पीड आपका अपने आप ही इंक्रीज हो जाएगा। तो आप जेल पेन का यूज कर सकते हो। जेल पेन का यूज करने में कोई भी गलती नहीं है, आप आसानी से जेल पेन का यूज कर सकते हो। तो आप किसी भी पेन का यूज कर सकते हो, ठीक है, जेल पेन हो चाहे डाट पेन हो, लेकिन जिस भी पेन का यूज करना आपको अभी से उस पेन को लेते आना है मार्केट से। अभी से मार्केट से पेन को लेकर डेली के डेली लिखने स्टार्ट कर देना है। और कौन किस पेन को ले रहा है उसका नाम नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ताकि अन्य स्टूडेंट को हेल्प मिले, जो आपके लिए अच्छा लगे, कोई भी हो। अगर पाँच रुपये का पेन अच्छा लगे तो पाँच रुपये वाले पेन से लिखना, अगर पच्चीस रुपये वाले पेन से अच्छा लगे तो पच्चीस रुपये वाले पेन से लिखना। देखिए पेन से लिखने से फायदा होगा, ताकि अगर पच्चीस वाले पेन से अगर आपका राइटिंग बनता है तो पच्चीस वाले से ही लिखना। दो चार पांच पेपर की बात है, पूरी साल की मेहनत है। अगर एक बार आप अच्छे से लिख लोगे, अगर आप बढ़िया से लिख लोगे तो आपको एग्जामिनर अच्छा नंबर देगा और परसेंटेज आ जाएगा तो सब कुछ भूल जाएगा। तो आप लेकर एक अच्छा सा पेन ले लीजिए, लेकिन इस पेन को लेना मत भूलिएगा, ये पेन बेस्ट पेन है। ये मत सोचिएगा मुझे स्पॉन्सर्ड मिला है, मुझे स्पॉन्सर्ड वगैरह नहीं मिला, लेकिन मेरे लिए ये पेन अच्छा था तो मैंने सोचा कि आपको बता दूं। आगे मैं बताऊंगा कि अब आपको कॉपी कैसे लिखना है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।